हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल studyonly में। दोस्तों, Central Bank Of India में सफाई कर्मचारी और सब स्टाफ की सीधी भर्ती का Notification जारी किया गया है, जिसको दोस्तों अप्लाई ऑनलाइन करना है। इसमें जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपके पास मिनिमम जो होनी चाहिए वो आठवीं पास आपके पास यदि क्वालिफिकेशन में है, मिनिमम आठवीं पास है तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें बाकी क्राइटेरिया क्या रखा गया है, जैसे कि एज लिमिट क्या है, इसमें आपकी सैलरी क्या है और इसका एग्जाम कब होगा और दोस्तों इसके एग्जाम का सिलेबस क्या है, इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। तो बस आप लोग हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिए। और हाँ दोस्तों, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही गवर्नमेंट एग्जाम के जो Notification है सबसे पहले आप तक पहुँच जाए, जिससे कि आप समय पर उसका फॉर्म अप्लाई कर सकें। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों सफाई कर्मचारी सह अधीनस्थ कर्मचारी या अधीनस्थ कर्मचारी की भर्ती 2024-25 का Notification जारी किया गया है। यह Notification दोस्तों हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है। आप जिस भी लैंग्वेज में कंफर्ट हो उस लैंग्वेज पे आप यह Notification डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों यह Notification आपको कहाँ मिलेगा, तो हमारा जो टेलीग्राम चैनल है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ जाके आप दोनों लैंग्वेज में जो है वो ये Notification डाउनलोड कर सकते हैं और आप खुद पढ़ सकते हैं। ये लगभग बयालीस पेज का Notification है जिसको आप पूरा पढ़ सकते हैं। और दोस्तों यह Notification जो मेन मेन चीज़ें हैं वो हम आपको इस Notification के बारे में बता देते हैं, इस वैकेंसी के बारे में जो मेन मेन चीज़ें हैं, जैसे कि Online Form कब से अप्लाई होगा, बाकी चीज़ें, सिलेबस वगैरह, ये सारी जानकारी हम अभी इस वीडियो में आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो आइए देख लेते हैं। सबसे पहले जो दिए गए सफाई कर्मचारी सह अधीनस्थ कर्मचारी या अधीनस्थ कर्मचारी 2024-25 की भर्ती के लिए आवेदन करने के लिए यहाँ क्लिक करें। जो लिंक दिए गए हैं दोस्तों आवेदन करने के लिए, तो इसका जो लिंक है I B P S online dot I B P S dot in, ये जो लिंक दिया गया है इसका जो लिंक है दोस्तों ये हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। यहाँ से जाके आप सीधे अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म को। इसकी जो फॉर्म की डेट दी गई है, कब आपको अप्लाई करना है, बाकी जो गतिविधियाँ हैं वो हम इस वीडियो में इसमें देख लेते हैं। तो सबसे पहले गतिविधि संभावित तिथियां दी गई हैं। तो उम्मीदवारों द्वारा आवेदन में सुधार संशोधन सहित ऑनलाइन पंजीकरण यानी Online Registration कब से स्टार्ट होगा, तो इसकी जो डेट दी गई है इक्कीस छः दो हज़ार चौबीस से सत्ताईस छः दो हज़ार चौबीस तक इसकी डेट रखी गई है। इक्कीस जून दो हज़ार चौबीस से सत्ताईस जून दो हज़ार चौबीस तक इसकी डेट रखी गई है। दोस्तों यह फॉर्म जो है एक बार पहले भी ओपन हो चुका है, तो इसका फॉर्म जो ऑलरेडी जो लोग पहले से ही अप्लाई कर चुके हैं तो वो लोग नहीं अप्लाई करेंगे, ये फिर से री ओपन हुआ है, तो इसकी जो डेट है वो दी गई है छः दिन के लिए। बाकी यह एक बार फॉर्म जनवरी में भी ओपन हो चुका है, तो जो लोग जनवरी में ऑलरेडी फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं उन लोगों को इसमें अप्लाई नहीं करना है। उसका दोस्तों इसमें आवेदन शुल्क क्या रखा गया वो देख लेते हैं। तो आवेदन शुल्क जो है वो एक सौ पचहत्तर रुपये रखा गया है आपका। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पीडब्ल्यूडी दिव्यांग व्यक्ति, पूर्व सैनिक उम्मीदवारों हेतु एक सौ पचहत्तर रुपये रखा गया है। और दोस्तों जनरल वाले और बाकी कैटेगरी के लिए ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के वाले के लिए दोस्तों आठ सौ पचास रुपये फॉर्म रखा गया है।
उसके बाद दोस्तों इसमें परीक्षा पूर्व प्रशिक्षण के लिए प्रवेश पत्र डाउनलोड कब होगा, तो जुलाई में इसका प्रवेश पत्र आएगा। और उसके बाद परीक्षा पूर्व प्रशिक्षण पीटी के संचालन, तो ये भी जुलाई में होगी, मतलब पेपर जो आपका फर्स्ट होगा वो भी जुलाई में होगा। फिर दोस्तों ऑनलाइन परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र डाउनलोड, ये भी जुलाई और अगस्त दो में से किसी एक मंथ में आ जाएगा। ऑनलाइन परीक्षा का आयोजन जो वो जुलाई अगस्त में किया जाएगा। ऑनलाइन परीक्षा का परिणाम जो है घोषणा वो अगस्त में किया जाएगा, पीटी की बात कर रहे हैं दोस्तों। उसके बाद दोस्तों इसमें स्थानीय भाषा परीक्षा के लिए भी प्रवेश पत्र जारी किया जाएगा जो कि सितंबर में होगा, और स्थानीय भाषा परीक्षा का आयोजन जो है वो सितंबर में ही किया जाएगा। अंतिम चयन जो लास्ट आपकी फाइनल सिलेक्शन जो है वो अक्टूबर 2024 में हो जाएगा। फिर दोस्तों इसमें उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि विवरण व अद्यतन जानकारी के लिए नियमित रूप से बैंक की अधिकृत वेबसाइट जो जो वेबसाइट दी गई है इस पर आप नियमित रूप से चेक करते रहें। W W W dot central bank bank of India dot C O dot in ये जो वेबसाइट दी गई है इस पर आप चेक करते रहिए। उसके बाद दोस्तों इसमें आगे दिए गए पद नाम, तो पद का नाम जो है वो दोस्तों सफाई कर्मचारी, पद का नाम जो है वो सफाई कर्मचारी सह अधीनस्थ कर्मचारी अधीनस्थ कर्मचारी दिए गए हैं। फिर कार्य प्रोफाइल आपकी क्या है, तो अधीनस्थ कर्मचारी संवर्ग के सभी सामान्य एवं नियमित कर्तव्य जिनके निष्पादन हेतु तो कोई विशेष वेतन देय नहीं होगा, ये कार्य आपको करना रहेगा। उसके बाद दोस्तों इसमें वेतनमान देख लेते हैं कितना रखा गया है इसमें, तो वेतनमान जो है वो इसमें फाइनल जो है वेतनमान सैंतीस हज़ार आठ सौ पंद्रह और तीस हज़ार दो सौ सत्तर। इसके बाद दोस्तों इसमें मूल वेतन के अतिरिक्त चयनित उम्मीदवार उद्योग व्यापी लागू द्विपक्षीय निपटान और बैंक की नीतियों नियमों अनुसार H R S, C C A, विशेष भत्ता, परिवहन भत्ता, विशेष वेतन, अवकाश किराया रियायत, अवकाश नकदीकरण, स्वयं एवं अतिथियों के लिए समूह चिकित्सा बीमा, चिकित्सा सहायता, ग्रेजुटी, अंशदान, पेंशन योजना, सरकार कर्मचारी ओवरड्राफ्ट सुविधा, गृह निर्माण ऋण, वाहन ऋण, समूह व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा, कल्याणिक कर्मचारी कल्याण योजना आदि के हकदार होंगे। ये सारी सुविधाएँ आपको दी जाएंगी। उसके बाद दोस्तों चयनित उम्मीदवार बैंक में शामिल होने के दिनांक से छः महीने की सक्रिय सेवा की अवधि के लिए परि परीक्षा पर रहेंगे एवं इसके सफल समापन के बाद उनकी पुष्टि कर दी जाएगी। यह भी ध्यान दिया जाना चाहिए कि यदि चयनित उम्मीदवार का कार्य निष्पादन परि परीक्षा अवधि के दौरान संतोषजनक नहीं पाया जाता है तो उसकी उम्मीदवारी रद्द भी की जा सकती है। यानी कि छः महीने तक आपको कंटिन्यू अपना परफॉर्मेंस दिखाना है, अच्छे से कार्य करना है। उसका दोस्तों इसमें आगे है पात्रता मानदंड क्या दिए गए हैं, आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए पात्रता। तो सबसे पहले आवेदक के निम्न कोई पात्रता रखता हो, भारत का नागरिक होना चाहिए, नेपाल का नागरिक हो तो भी या भूटान का नागरिक हो तो भी फॉर्म अप्लाई कर सकता है। साथ ही दोस्तों तिब्बती शरणार्थी जो भारत में स्थायी रूप से बसने के लिए एक जनवरी उन्नीस सौ बासठ से पहले आ गए हों वो भी हो तो चलेगा। और दोस्तों भारतीय मूल का व्यक्ति जो पाकिस्तान, बर्मा, श्रीलंका, पूर्व अफ्रीकी देश, केन्या, युगांडा, संयुक्त गणराज्य, तंजानिया, पूर्व Tanzania, Zambia, Malawi, Zaire, Ethiopia, Vietnam वगैरह जहाँ भी हों अगर वो लोग भी अप्लाई करना चाहे तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इसमें आगे है कटाफ तिथि, यानी कि जो कटाफ जारी किया जाएगा उसकी तिथि दी गई है। तो मानदंड उद्देश्य अस्थायी कटाफ इकतीस तीन दो हज़ार तेईस होगी, हालाँकि अंतिम कटाफ तिथि बैंक वेबसाइट पर सूचित की जाएगी। उसके बाद दोस्तों इसमें आगे है उम्मीदवार की आयु, एज, उम्मीदवार की एज जो है वो देख लेते हैं। आयु जो है इकतीस तीन दो हज़ार तेईस से को आपकी जो एज है वो अठारह से छब्बीस वर्ष होनी चाहिए। मिनिमम जो है वो अठारह ईयर और जो मैक्सिमम एज है वो छब्बीस ईयर होनी चाहिए। फिर दोस्तों इसमें ऊपरी आयु सीमा है तो छूट जो दी जाएगी वो तो वर्ष और आयु में छूट, यानी सामान्य वर्ग को दोस्तों वर्ग शून्य इनको या आयु में कोई छूट नहीं दी जाएगी सामान्य वर्ग को। फिर अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए पाँच वर्ष की आयु में छूट दी जाएगी। अन्य पिछड़े वर्ग को तीन वर्ष की आयु में छूट दी जाएगी। दिव्यांग व्यक्तियों के अधिकार अधिनियम दो हज़ार सोलह के तहत दस वर्ष का इनको आयु में छूट दी जाएगी। उसका दोस्तों भूतपूर्व सैनिक, दिव्यांग भूतपूर्व सैनिक को इनको दोस्तों रक्षा बलों में प्रदान की गई वास्तविक अवधि प्लस तीन वर्ष अनुसूचित जनजाति जनजाति के संबंधित पूर्व सैनिकों, दिव्यांग पूर्व सैनिकों के लिए आठ वर्ष, अधिकतम आयु पचास वर्ष की अधिक सरकारी निर्देशानुसार इसी प्रकार ओबीसी उम्मीदवार के लिए भी लागू की जाएगी। फिर दोस्तों विधवाएँ, तलाकशुदा महिलाएँ और कानूनी रूप से अपने पतियों से अलग हो चुकी महिलाएँ जिन्होंने पुनर्विवाह नहीं किया है उनके लिए सामान्य ईडब्ल्यूएस के लिए पैंतीस वर्ष मैक्सिमम एज रखी गई है और ओबीसी के लिए अड़तीस वर्ष और साथ ही दोस्तों एसटी एससी के जो महिलाएँ हैं उनके लिए चालीस वर्ष जो है एज रखी गई है। फिर दोस्तों इसमें आगे है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ओबीसी उम्मीदवारों को ऊपरी आयु सीमा छूट आधार पर शेष श्रेणी केवल एक के लिए आयु छूट अनुमति है, जैसा कि ऊपर तालिका में दिया गया है। फिर दोस्तों इसमें आयु की छूट के बारे में दिया गया है, तो इसको आगे आप अगर आपको पढ़ना होगा तो पढ़ लीजिएगा। बाकी इसमें हम आगे देख लेते हैं, इसमें आगे तो आयु के बारे में इसमें भी बताया गया है दोस्तों। तो यहाँ पास ये देख लेते हैं, आयु ऐसे अभ्यर्थी, ऐसे अस्थायी कर्मचारी जिन्होंने नौ आठ दो हज़ार बारह को या उससे पहले बारह महीने की निरंतर अवधि के दौरान न्यूनतम पैंतालीस दिनों की सेवा की हो, सफाई कर्मचारी सह अधीनस्थ कर्मचारी या अधीनस्थ कर्मचारी वित्तीय वर्ष दो हज़ार बारह तेरह की भर्ती प्रक्रिया आवेदन किया हो, दस्तावेजी साक्ष्य आवश्यक हो, स्थायी संवर्ग सफाई कर्मचारी में नियुक्त किया जाना चाहिए। फिर दूसरा है उम्मीदवारों की जो आयु है अठारह से छब्बीस वर्ष नियमों के अनुसार श्रेणियों के बीच होनी जब वे शुरू में स्थायी कार्यकर्ता के रूप में नियुक्त हुए थे तब। फिर दोस्तों इसमें आयु के बारे में हो गया। उसके बाद अब हम देख लेते हैं शैक्षणिक योग्यता के बारे में। योग्यता क्या रखा गया, शैक्षणिक योग्यता। तो शैक्षणिक योग्यता जो न्यूनतम आठवीं कक्षा उत्तीर्ण या इसके समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण, उच्च योग्यता की बैंक सेवा में कोई रियायत महत्व नहीं है, यानी कि आपके मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है आठवीं हो, बाकी आप इससे ज़्यादा भी क्वालिफिक ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन भी हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी इसमें आपको कोई रियायत महत्व दिया नहीं जाएगा।
उसका दोस्तों अन्य मानदंड दोनों चैनलों के सामान्य। तो इसमें उम्मीदवारों को उस राज्य केंद्र शासित प्रदेश की आधिकारिक भाषा में दक्षता होनी चाहिए, आपको लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए जिस राज्य से हो, यानी उम्मीदवार को राज्य केंद्र शासित प्रदेशों की आधिकारिक भाषा पढ़ने, लिखने और बोलने में सक्षम होना चाहिए जिन रिक्तियों के लिए उम्मीदवार आवेदन कर रहा है। जिस जिस वैकेंसी के लिए आप यहाँ आवेदन कर रहे हैं उस जिस राज्य से, तो उस राज्य की आपकी लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। हिंदी वाले के अलावा जो बाकी राज्य हैं उनके लिए बात कर रहा हूँ। उसका दोस्तों उम्मीदवार राज्य केंद्र शासित प्रदेश का स्थानीय निवासी भी होना चाहिए। आप जिस राज्य से अप्लाई करेंगे फॉर्म उस राज्य के या केंद्र शासित प्रदेश के आप मूल निवासी भी हों, आपके पास निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों इसमें आगे है ये रोग वगैरह के लिए बाकी चीज़ें दी गई है, तो इसको अगर आपको पढ़ना है तो आप खुद पढ़ लीजिएगा, बाकी इसमें कुछ खास है नहीं। फिर दोस्तों हम इसमें आगे देख लेते हैं। तो इसमें आगे है, इसमें आगे दोस्तों परीक्षा का पूर्व प्रशिक्षण, तो ये देख लेते हैं। बैंक भारत सरकार द्वारा जारी निर्देशित दिशा निर्देशित अनुरूप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ओबीसी, धार्मिक अल्पसंख्यक समुदाय के उम्मीदवारों के लिए ऑनलाइन मोड में प्री परीक्षा प्रशिक्षण पीटी की अवस्था करेगा, व्यवस्था करेगा। चयन करने वाले परीक्षा पूर्व प्रशिक्षण का लाभ उठाने इच्छुक सभी पात्र उम्मीदवारों को ऑनलाइन आवेदन से संबंधित कॉलम भरना चाहिए। फिर दोस्तों चयन प्रक्रिया कैसे होगी आपकी, तो चयन प्रक्रिया ऑनलाइन परीक्षा आईबीपीएस द्वारा आयोजित की जाएगी एवं स्थानीय भाषा परीक्षण बैंक द्वारा के माध्यम से योग्यता के आधार पर होगा, जो इस संबंध में भारत सरकार द्वारा जारी आरक्षण नीति और निर्देश दिशा निर्देशों के अधीन होगा। तो ऑनलाइन आयोजित की जाने वाली ऑनलाइन परीक्षा की जो संरचनाएँ हैं इस प्रकार है, यानी कि आपको सिलेबस जो दिए गए हैं क्या क्या आएगा आपके पेपर में वो दिए गए हैं। तो सबसे पहले आपको अंग्रेजी भाषा का ज्ञान होना चाहिए आठवीं तक का। इसमें दोस्तों इसका जो है टोटल दस नंबर का रहेगा इंग्लिश का। फिर दोस्तों इसमें सामान्य जागरूकता यानी रीजनिंग, इसमें बीस क्वेश्चन रीजनिंग के रहेंगे। फिर प्राथमिक अंकगणित यानी मैथ, बीस नंबर मैथ के क्वेश्चन रहेंगे। फिर साइकोमेट्रिक टेस्ट होगा तो तर्क, इसमें दोस्तों बीस नंबर के इसके भी रहेंगे क्वेश्चन। और जो टोटल क्वेश्चन है वो सत्तर नंबर के रहेंगे और जो आपका टाइम है वो नब्बे मिनट यानी डेढ़ घंटे आपको समय दिया जाएगा। फिर दोस्तों इसमें उम्मीदवारों को सरकारी दिशा दिशा निर्देशों के अनुसार बैंक द्वारा तय किए जाने वाले कट ऑफ अंक हासिल करके उपरोक्त चार परिणामों में से प्रत्येक में अर्हता प्राप्त करनी होगी। यानी कि दोस्तों ये जो चार हैं सभी का अलग अलग कट ऑफ है, तो इसको भी आपको क्लियर करना पड़ेगा एक एक सेक्शन वाइज, तब तभी दोस्तों आपको करनी होगी। आवश्यकताओं के आधार पर बैंक द्वारा तय की गई प्रत्येक श्रेणी में पर्याप्त संख्या द्वारा उम्मीदवारों को स्थानीय भाषा परीक्षा के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। अगर इसमें आप ऐसे तो क्वालिफिकेशन मतलब टोटल में तो आप क्वालिफाई हो ही, साथ ही सेक्शन वाइज भी क्वालिफिके क्वालिफाई हो, तब आपको जो है वो मेंस जो मेंस पेपर जो रखा गया है इसमें शॉर्ट लिस्ट परीक्षा यानी कि स्थानीय भाषा के लिए, तब आप शॉर्ट लिस्ट उसके स्थानीय भाषा वाले पेपर के लिए शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे। ठीक है, उसके बाद दोस्तों इसमें स्थानीय भाषा परीक्षा के परीक्षण के बारे में क्या बताया वो देख लेते हैं।
तो इसमें दोस्तों स्थानीय भाषा के लिए ऑनलाइन ऑनलाइन परीक्षा के बाद कुल रिक्तियों, राज्यवार और श्रेणीवार के चार गुना योग्य उम्मीदवारों को स्थानीय भाषा परीक्षण के लिए संबंधित योग कार्यालय सूची में बुलाया जाएगा। स्थानीय भाषा परीक्षण परीक्षा का कार्य कार्यक्रम अलग से सूचित किया जाएगा। इसमें दोस्तों विषय, कुल अंक और अवधि यानी समय। तो स्थानीय भाषा परीक्षण कक्षा आठ तक रहेगा। फिर इसमें जो टोटल अंक यानी पूर्णांक है वो तीस नंबर का रहेगा और साथ ही जो समय दिया जाएगा वो तीस मिनट यानी आधे घंटे का समय भी आपको दिया जाएगा। उसका दोस्तों उम्मीदवारों को बैंक द्वारा तय किए गए कट ऑफ अंक हासिल करने करके स्थानीय भाषा परीक्षा विषय उत्तीर्ण करना होगा। परीक्षा की संरचना के किसी भी बदलाव की सूचना Central Bank Of India अधिकृत website W W W dot central bank of India dot C O dot in के माध्यम से दी जाएगी। परीक्षा के संबंध में अन्य विस्तृत जानकारी एक सूचना हैंडआउट में दी जाएगी, जिसे उम्मीदवारों को अधिकृत वेबसाइट यानी W W W dot central bank of India dot C O dot in के माध्यम से पत्र के साथ डाउनलोड करने के उपलब्ध कराया जाएगा। फिर दोस्तों इसमें आवेदन किए गए राज्य अनुसार सफाई कर्मचारी सह कर्मचारी या उप कर्मचारी के पद के लिए परीक्षणों के संस्करण परीक्षा के माध्यम की सूची। तो इसमें दोस्तों जैसे कि सबसे पहले बिहार राज्य है, तो बिहार में इंग्लिश और हिंदी दो लैंग्वेज में आपका पेपर रहेगा। फिर दोस्तों छत्तीसगढ़ में भी अंग्रेजी और हिंदी, फिर दिल्ली में भी अंग्रेजी और हिंदी, गुजरात में दोस्तों अंग्रेजी हिंदी और गुजराती, झारखंड में अंग्रेजी हिंदी, मध्य प्रदेश में अंग्रेजी और हिंदी, महाराष्ट्र में अंग्रेजी हिंदी और मराठी और कोंकणी रहेगा लैंग्वेज। फिर दोस्तों उड़ीसा में अंग्रेजी हिंदी और उड़िया, फिर राजस्थान में अंग्रेजी हिंदी और उत्तर प्रदेश में दोस्तों अंग्रेजी हिंदी और उर्दू तीन लैंग्वेज में आपका पेपर रहेगा। उसका दोस्तों इसमें ऑनलाइन आवेदन ऑनलाइन आवेदन में उम्मीदवारों को ऊपर दिए गए माध्यमों के अनुसार टेस्ट का संस्करण परीक्षा के माध्यम को इंगित करने का विकल्प प्रदान किया जाएगा। उम्मीदवारों को परीक्षा के माध्यम को इंगित करने के इस विकल्प को उपयोग करने में सावधानी बरतनी चाहिए। साथ ही ऑनलाइन परीक्षा में प्रत्येक प्रश्न के पाँच विकल्प भी दिए जाएंगे। इसमें दोस्तों पांच जो है ऑब्जेक्टिव टाइप के आपके क्वेश्चन रहेंगे, तो पांच ऑप्शन आपको दिया जाएगा। फिर दोस्तों कृपया ध्यान की उम्मीद ध्यान दें कि उम्मीदवारों को निम्नलिखित दस्तावेजों के बिना ऑनलाइन परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो यह आपको सबसे पहले परीक्षा की संबंधित तिथि और सत्र के लिए वैध प्रवेश पत्र आपको होना चाहिए आपके पास। साथ ही दोस्तों फोटो पहचान पत्र जैसा कि निर्दिष्ट है, मूल रूप से वही नाम होना चाहिए जो प्रवेश पत्र आवेदन में दिखाई देता है, सेम नाम होना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ भी आपकी वही हो, तो आपको बैठने दिया जाएगा पेपर में। उसका दोस्तों परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र पर निर्दिष्ट रिपोर्टिंग समय के बाद यानी देर से रिपोर्टिंग करने वाले उम्मीदवारों को परीक्षा देने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो आप लोग समय पर पहुँचे, यह सब चीज़ें आपको ध्यान रखना है। उसका दोस्तों इसमें आगे डिटेल में जो भी दिया गया है, तो परीक्षा केंद्र, कट ऑफ स्कोर वगैरह। तो ये सारी जानकारी अगर आपको पढ़ना है तो आप लोग देख लीजिएगा। बाकी जो मेन मेन चीज़ें थी वो हमने आपको इसके माध्यम से बता दी है। अब इसका आवेदन कैसे करना है दोस्तों, ये इसके लिए हम आपको एक प्रॉपर वीडियो जिस जैसे इक्कीस से इसका आवेदन स्टार्ट हो जाएगा ऑनलाइन, इसका फॉर्म इक्कीस तारीख से स्टार्ट हो जाएगा, तो हम आपको प्रॉपर एक वीडियो बना के बता देंगे कि फॉर्म कैसे अप्लाई करना है एक एक स्टेप। तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे कि आपके पास नोटिफिकेशन समय पे पहुंच जाए कि जैसे कि फॉर्म अप्लाई कैसे करना है उसके बारे में हम बताएंगे, तो इसका जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास समय पे पहुंच जाए। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, ताकि ऐसे ही गवर्नमेंट एग्जाम का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले समय पर आप तक पहुँच सके, जिससे कि आप समय पर उसका फॉर्म अप्लाई कर सके। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।